में वर्नित है कि प्रभू शीराम अयोध्या आने के बाद उन्हें दो बार लंका गए थे वे वहां विभीशन की रक्षा ही तू गए थे आनंद रामायन राज कान पूरवार्द अध्याय क्रमांग चार से लेकर साथ के अनुसार शुरोना नदी के तरद पर मायापुरी ना लंका को चलती है वहां पहुंचकर उन्होंने पॉंडर को मारा और फिर विभीशन को लंका के सिंगहासन पर बैठा कर अयोध्या लोटाए जब विभीशन के कुमकरन के पुत्र के बारे में बताया इसके बाद एक दिन राम अपनी सभा में बैठी थे तब अपनी इस्तरी लोखियों ने उसके मुह में मधू के एक एक बून टपका कर उसकी रक्षा की वैस समय बढ़ा हुआ है जब उसने लोगों के मुह से यह सुना कि राम ने मेरे पिता तता कुटुम्वियों का नास किया है तब उग्र तपस्याद्वारा उसने ब्रहमा को संतुष्ट करके सिर्फ इस्त्री के हाथों मरेगा प्राप्त कर लिया वर के प्रभाव से गर्वित होकर पाताल निवासी राक्षसों की सहायता से उसने लंका पर चड़ाई कर दी विभीशन ने छे महीने तक उसके साथ घमासान योद्ध किया अंत में उसने उन्हें परास्त करके लंका प अंत्रियों के साथ एक सुरंग के रास्ति से भागे एक योजन दूर भागने पर ठेर गये जहां रातली वतीत हो गई जवागे बढ़े और राम के पास युद्ध्याप महुचे राक्षस मूल नश्यत्र में पैदा हुआ तथा वरक्षों के नीचे उसका पालन पोशन और युद्ध करते करते एक बार उसने कि रणा व्र से यहां तक जानता हूं सीगी ही वे आपसे भी युद्ध करनी के लिए आएगा ऐसी अवस्ता में आप जो उचित समझें सो करें